गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, सुप्रभात। हिंदी में क्या बोलते हैं गुड मॉर्निंग को? सुप्रभात। कैसे हैं आप सभी? मैम भी बहुत अच्छी है। तो चलिए बताइए कौन सी कक्षा है हमारी आज? ये मैम किस कक्षा की टीचर हैं? हिंदी। और आज दिनांक क्या है बच्चों? उन्नीस। दिनांक है उन्नीस। कौन सा महीना है? मार्च। और कौन सा साल चल रहा है बच्चों? तेईस। और हमारा विषय क्या है? हिंदी। विषय क्या है? हिंदी। ओके बच्चों, तो आज हम हिंदी में क्या पढ़ेंगे बाद में पढ़ाई करते हैं, पहले हम थोड़ी बातें कर लेते हैं, है ना। आपने पढ़े ही जा रहे हो, सुबह भी पढ़ा, सेकंड पीरियड भी पढ़ा, थर्ड पीरियड भी पढ़ा, कितनी पढ़ाई कर ली, बोर फील कर रहे होगे ना? आप लोग क्या क्या नाश्ता करके आए हो आज बताइए? मम्मा ने क्या क्या अच्छा अच्छा बनाया था? अब तो लंच भी हो चुका है, नाश्ता भी हो चुका है। आलू के पराठे, वेरी गुड। आपने क्या खाया बेटा? सैंडविच, ओके। आप क्या खाया जया? आपने क्या खाया है? पोहा। खुश पकौड़ी। खुशबू आपने क्या खाया? पोहा, वेरी गुड। सबने अच्छा हेल्दी खाना खाया है ना। पकौड़ी बोला बेटा आपने, है ना, पकौड़ी खाया आपने। और कौन कौन पकौड़ी खाना पसंद करता है? आपको तो पता है बरसात का मौसम आ रहा है ना बच्चों। बरसात के मौसम में हम क्या बोलते हैं मम्मा को, वो क्या बना के दो? पकौड़ी बना के दो। हम बहुत सारी मस्ती करते हैं, नाव बनाते हैं, लेकिन जब हमारा कुछ अच्छा खाने का मन करता है बरसात में तो हम क्या खाते हैं? पकौड़ी, है ना बच्चों। किस किस को पकौड़ी पसंद है? हम्म, मुझे भी पसंद है। लेकिन आपने कभी सोचा कितने टाइप की पकौड़ियाँ होती है, कितनी सारी सब्जियों से पकौड़ी बनती है? आप बताओ बेटा, किसकी पकौड़ी पसंद है आपको? आलू की। और किसकी पकौड़ी होती है? पालक की, गोभी की, पनीर की, कितनी टाइप की, हाँ इतनी सारी टाइप की पकौड़ियाँ होती है। कोई भी ऐसा बच्चा है किसी को पकौड़ी पसंद नहीं हो? है कोई ऐसा यहाँ पे? ओ बेटा आपको नहीं पसंद? कोई बात नहीं, आज मैम ऐसी कविता सुनाएंगी आपको जिसके बाद हम सबको पकौड़ियाँ पसंद आएगी। तो आप सभी तैयार हैं? तो आज हमारी कविता का नाम क्या है बेटा? पकौड़ी। यस। चलिए आप सभी अपने डेस्क पे खड़े हो जाइए, मैम गाएंगी, आप सभी पीछे पीछे मेरे साथ गाएंगे। तैयार हैं आप सभी? चलिए खड़े हो जाइए, हम शुरू करते हैं। दौड़ी दौड़ी आई पकौड़ी, छुन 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 तेल में नाची, प्लेट में आ शर्माई पकौड़ी, दौड़ी दौड़ी आई पकौड़ी, सॉरी, हाथ से उछाली मुंह में डाली, पेट में जा घबराई पकौड़ी, पेट में जा घब, दौड़ी दौड़ी आई पकौड़ी, मेरे मन को भाई पकौड़ी। कैसी लगी कविता? एक बार और करेंगे, ठीक है? एक बार और करेंगे, आप सभी मेरे साथ गाएंगे, ठीक है बच्चों? चलिए। दौड़ी दौड़ी आई पकौड़ी,
दौड़ी दौड़ी आई पकौड़ी,
चुन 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 तेल में नाची।
चुन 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 तेल में नाची।
क्या जब पकौड़ी होती है, आपने देखा है जब मम्मा पकौड़ी बना रही होती है, जब वो तेल में जाती है तो कैसे चुन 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 करती है, है ना बच्चों? किस किसने देखा है जब मम्मा पकौड़ी बनाती है? हाँ, जब वो तेल में जाती है तो है ना चुन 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 करती है। प्लेट में आ शर्माई पकौड़ी, जब वो प्लेट में गिरता है तो कैसा हो जाता है? वो शांत हो जाता है, है ना? बिल्कुल आराम से शांति से बैठ जाता है कि चलो अब मैं आ गया। तो इसीलिए बोला है कि दौड़ी दौड़ी आई पकौड़ी, चुन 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 तेल में नाची,
तेल में नाची,
प्लेट में आ शर्माई पकौड़ी, आ शर्म, हाथ से उछाली मुंह में डाली,
हाथ से उछाली मुंह में डाली,
पेट में जा घबराई पकौड़ी।
पेट में जा घबराई।
जब वो बाहर रहता है वो तो एकदम खुश कि मैं तो बाहर हूँ, सब दिख रहा है उसको, है ना। लेकिन जब वो पेट में चला गया, अब तो पैक हो गया है, तो अब वो घबरा रही है कि अब मैं क्या करूं, है ना बच्चों। जो पेट में जाती है पैक है, अब उसे कुछ नहीं दिख रहा है, तो वो क्या हो रहा है, घबरा रहा है कि बस अब मैं क्या करूं, मैं तो अंदर पैक हो गया हूं, है ना। सब अब दौड़ी दौड़ी आई पकौड़ी, सबके मन को भाई पकौड़ी।
सबके मन को भाई पकौड़ी।
वेरी गुड। चलिए आप सभी बैठ जाइए डेस्क पे। तो कैसी लगी कविता आप सभी को? अच्छी लगी। लेकिन मैं ये सोच रही थी कविता तो हमने कर ली, लेकिन इसमें कुछ कितने सारे कठिन शब्द है ना बच्चों। आप सब इतने छोटे छोटे और कितना ज़्यादा कठिन कठिन शब्द इसमें दे दिया। पकौड़ी, घबराई, शर्माई, बहुत सारे कठिन शब्द है बच्चों। तो हम क्या करेंगे, कल कक्षा में इसके कठिन शब्द करेंगे और आप सभी बच्चे इस कविता को घर से एक से दो बार पढ़ के आएंगे, मम्मा को सुना के आना कि आज हमने नई कविता याद की। ओके बच्चों, चलिए तो आज क्लास यहीं अंत होती है। कल फिर हम आगे कठिन शब्दों से शुरू करेंगे।